प्रेजन टीचर अज हम लोग चाप्टर 7 दो ओसांड स्टडी करेंगे उसमें क्या करेंगे तो उसमें एक न्यू टॉपिक स्टडी करेंगे टॉपिक क्या है फरस्ट टॉपिक रीद करेंगे जिससे पता चल जाएगा कि जो question दिया हुआ है उसमें आपको करना क्या है चलिए topic रिज करते है cross the odd one out miss students cross miss क्या होता है तो cut कर देना the odd one out miss students यह क्या है four hearts दिया हुआ है इसमें जो odd है जो अलग है odd उसको क्या करना है इसमें cross कर देना है चलिए हम लोग first question study करते हैं read करते हैं देखते हैं इसमें cross concept को करना है students क्या है यह वी ओ एक्स बॉक्स आर ओ डी रोल एफ ओ एक्स फॉक्स ओ एक्स ओक्स तो इस इसमें हम लोग कन्फूज कर गए कि किसको cross करें और किसको छोड़ दे तो इसमें स्यागा को क्या करेंगे हम लोग तो एक previous class में study clear chapter कर कि rhyming word क्या बता है तो इसमें में क्या बता है झाल एक्स मिश स्टिम्स यह बॉक्स फॉक्स और और उक्स क्या है एक दुसरे का ध्रीं वर्ट्स है लेकिन यहाम अपर आर ओ डी रोज और रोज क्या है तो आपका राइमिंग वर्ड्स इस फोर वर्ड्स में से नहीं है means क्रॉस अब किसको करोगे जो राइमिंग वर्ड्स नहीं है चलिए हम लोग इसको क्या करते हैं क्रोस कर देते हैं understood next देखते हैं क्या स्टेंस यह क्या है क्या स्टेंस इसमें क्रोस को करेंगे किस मॉड्ड को वनोग क्रोस करेंगे यहाँ पर सबसे पहले फार्ड़ कर लेते हैं कि राइमिंग मॉड्स सेम किसका किसका है यहाँ पर क्या स्टेंस? ओपी, ओपी, ओपी Miss students, यह ध्री वर्ट्स क्या है? एक दूसरे का डाइमिंग वर्ट्स है तो इसमें डिफ्रेंट कॉर हुआ? अलत कॉर हुआ? तो यहाँ पर नॉप Miss, क्रोस क्रोस क्या है? नौध को चलिए हम लोग नौध को क्रोस वर देते हैं नेक्स्ट फांट करेंगे इसमें स्थिदेंस नेक्स्ट क्या है सी ओ डी कोड आर ओ डी रोड एन ओ डी एन ओ डी नौड गी ओ जी डो तो अश्टेंस सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे राइमिं वर्ड्स को फांट करेंगे सेम राइमिं वर्ड्स कौन कोन है तो स्थिदेंस सी ओ डी ओ डी ओ डी ओ डी और फर्स्ट लेकर सब क्या है डिफ्रेंट है मिंस ये थ्री वर्ड्स क्या है तो rhyming words है और ये questions तो different है इसे तो cross और किसको करेंगे cross dog करेंगे क्यों क्योंकि ये three words rhyming words है और different वाले को क्या करना था cross कर देना था चलिए आप लोगे इसको क्या करते है cross कर देते है understood next देखते है questions r-o-c-k क्या बना rope c-l-o-c-k clock b-l-o-c-k block s-o-b so फिर सेसको रीद करते है r-o-c-k rope c-l-o-c-k clock b-l-o-c-k block s-o-b so आप steps इसमें आप लोग क्या देखेंगे पहले क्या चेक करेंगे फर्स्ट हम लोग चेक करेंगे कौन-कौन words उसमें राइमिंग बर्ड्स है अब राइमिंग बर्ड्स जो नहीं होगा उसको क्या करेंगे उसको क्रोस करेंगे चलिए लोग राइमिंग बर्ड्स फानल कर लटे कौन-कौन है तो ओ, सी, के, ओ, सी, के, ओ, सी, के, ये फ्री बर्ड्स में सेम है एमिंग बर्ड्स फानल करें ले- इसको क्या करेंगे चलिए क्रोस करते हैं क्यों क्यों क्योंकि राइमिंग की क्यों कि प्रॉस कर देंगे चलिए क्रोस करते हैं S, O, B सोब सोब को क्रोस कर लिए Next question देंते हैं क्या है D, O, G Do L, O, G Lo D, O, T Do J, O, G J, Job तो स्टेंस आप इसमें क्या करेंगे सब जितने फाइन रट करेंगे कि जितने राइमिर बोट्स है वो कौन है तो स्टेंस यहाँ पर क्या है D, O, G O, G O, G और O, G मिस्टेंस यहाँ पर क्या है First letter सब का different है और Last letters क्या है Last letters सब का same है यह क्या है? एक दुसरे का writing words है Cross किसको करेंगे? तो डोट को चलिए डोट को cross कर देते हैं Next questions C, O, B Co F, R, O, C K Frog Frog S, O, B So M, O, B Move तो चलिए पहले फर्स्ट क्या करेंगे? Riding points पाँज़ब करेंगे चलिए हम लोग Riding points पाँज़ब करते हैं C, O, B O, B O, B O, B Means चलिए पाँज़ब क्या है? Riding points है Cross किसको करेंगे? तो frog को चलिए frog को cross कर देते हैं यहाँ पर frog cross हुआ तो चलिए यह हम लोग study किये हैं Cross करना था On, One, Out means जो rhyming words दिया हुआ था उसके अलावे जो अलग different type का word write किया हुआ था उसको में क्या किये है सर्तों कर दिये है I hope students यह activities आपको समझ में आया होगा Okay students Thank you